नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CGPSC VYAPAM HUB में। जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, कृपया जल्दी से जाएं और सब्सक्राइब करें, तो बाजू में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करें ताकि CGPSC और व्यापम की लेटेस्ट अपडेट आपको इस माध्यम से मिल सके। आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करने वाले, तो जिन्होंने मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया वो टेलीग्राम में जाके CGPSC VYAPAM HUB सर्च करें और वहाँ ज्वाइन हो जाइए। वहाँ आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, तो आप वहाँ ज्वाइन हो जाइए। आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, इन, इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये है कि जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अब जो होगा सी जी व्यापम क्या करेगा, फिर से एक सभी जितने भी एग्ज़ाम है उसको कैंसिल करेगा और कैंसिल करके एक वापस से नया कैलेंडर जारी करेगा। पहली बात। दूसरी बात, सी जी व्यापम अगर ऐसा करता है, पूरा फिर से कैलेंडर जारी करेगा, उसमें क्या करेगा, जो हमारी भर्ती परीक्षा है, भर्ती परीक्षा जैसे कि आपका मंडी निरीक्षक की भर्ती परीक्षा जो है, सहायक संपरीक्षक जो आने वाली वैकेंसी है उसकी भर्ती परीक्षा उसको लेना है, तो वो क्या करेंगे कि देखिए, कई लोग बोल रहे थे कि ये क्या वित्त विभाग के पास वापस जाएगा, तो देखिए अब ये यहाँ पे दो बातें हो सकती है, या तो जो आया चीज जो आया है वैकेंसी वो तुरंत वित्त विभाग के पास नहीं जाएगा, पहले आपका एग्ज़ाम होगा, सिलेक्शन लिस्ट आएगी, एंड जब नियुक्ति के समय, नियुक्ति के पहले वो एक बार वित्त विभाग के पास जा सकता है। परंतु कई लोग ऐसा बोल रहे कि नहीं पहले जाएगा, तो देखिए यहाँ पे दोनों प्रकार की बातें हैं और ज़्यादातर बातें ऐसी होगी कि जब आपका नियुक्ति का टाइम आएगा तभी इसका जो है वापस से बोलना चाहिए वित्त विभाग के पास जाएगा, इसके पहले नहीं जाएगा। अगर आप लोग ऐसा सोच रहे हैं कि इसके कारण से लेट होगा तो ऐसा कुछ भी नहीं है। चूँकि अभी संक्रमण की स्थिति आप देख रहे हैं धीरे धीरे कम होती जा रही है और आशा है कि मई के लास्ट तक बहुत ही कम हो जाएगी। कई लोग कह रहे हैं कि ये जो है तीसरी लहर आने वाली है, तो तीसरी लहर के आने से पहले जो एग्ज़ाम हो जाए नहीं हो जाए। देखिए तीसरी लहर आएगी नहीं आएगी और इस पर क्या है वो जो भी है, देखिए अभी जो दूसरी लहर ख़त्म होने वाली है और इसका जो है पेपर जो है अब जो सामान्य जैसी सी स्थिति आते जाएगी वैसे वैसे क्या करेगा व्यापम एक फिर से कैलेंडर जारी करेगा, जिसमें कि जो भर्ती परीक्षाएं हैं उसको वो पहले लेगा और जो बाकी जो बोलना चाहिए प्रवेश पत्र, प्रवेश परीक्षाएं हैं वो उसको क्या लेगा, बाद में लेगा, क्योंकि प्रवेश परीक्षाएं जो है वो उसका शेड्यूल तो ऑलरेडी बिगड़ चुका है। अब यहाँ पे राज्य शासन के पास दो है, जैसा पिछले साल क्या किए थे, बारहवीं के अंकों के आधार पर क्या किया गया था, मेरिट सूची बनाई गई थी और बोलना चाहिए एडमिशन दे दिया गया था। हो सकता है इस बार भी ऐसा किया जा सके, क्योंकि जिस प्रकार से अब अगर लेट होता है एग्ज़ाम तो वो जो है अगस्त सितंबर में जाएगा, जो कि बहुत जो इसका कॉलेजों का शेड्यूल है वो बिगड़ जाएगा। इस वजह से ये हो सकता है कि बारहवीं के परसेंट के हिसाब से ऐसा किया जा सकता है। तो इसी कड़ी में व्यापम ने एक नोटिस निकाला है जो कि आपके स्क्रीन पे शो हो रहा होगा।
प्री पॉलिटेक्निक टेस्ट एवं प्री एमसीए प्रवेश परीक्षाओं के ऑनलाइन आवेदन के संबंध में यहाँ पे बताया गया है कि पीपीटी और एमसीए का जो तेरह मई से ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ किया जाना था, वो जो जिसकी अंतिम तिथि 6 जून थी, वो संक्रमण और लॉकडाउन के कारण क्या किया गया है, स्थगित किया गया है। और जो इस संक्रमण के कारण कमी होने पर या लॉकडाउन समाप्त होने के बाद फिर से प्रवेश परीक्षाओं के ऑनलाइन आवेदन करने की आगामी तिथि की सूचना दी जा सकेगी, जिसे व्यापम के वेबसाइट पर प्रदर्शित किया जाएगा। तो यही एक बहुत बड़ा इन्फॉर्मेशन आपको देना था। तो ये जो सब चीज़ें हो रही है, इससे हमारा एक फ़ायदा है कि व्यापम फिर से कैलेंडर जारी करेगा और कैलेंडर में हमारा जो एग्ज़ाम है वो पहले होगा। ये मैं आपको बताने के लिए ये वीडियो बनाया था। आशा है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें तथा ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।